Hello students, welcome to Dakshana e-Classroom. आज की क्लास में अपन डिस्कस करने वाले हैं ART 04 Paper 2 का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 1 देखो, एक डिफरेंशियल इक्वेशन दी हुई है अपने को। इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन अपने को दिया हुआ है इस फॉर्म में। अब सोल्यूशन की यदि फॉर्म देखें, इसका मतलब एक्स स्क्वायर माइनस वाई की power a into x y type का कुछ है। तो एक एक्स वाई दिया हुआ है, एक एक्स स्क्वायर माइनस वाई दिया हुआ है। तो एक्स स्क्वायर माइनस वाई का क्या एग्जैक्ट डिफरेंशियल बना, एग्जैक्ट डिफरेंशियल अपन बना सकते हैं क्या, इसके बारे में अपन सोचेंगे। ठीक है, तो जैसे अपन इसको सॉल्व करेंगे तो अपने पास क्या, क्या बन रहा है देखो, ये बन रहा है d y x d y plus x square minus y into d y, ठीक है, is equal to d x into two x into x square minus y minus y d x. ठीक है, अब d y x square minus y d y, ठीक है, और ये डी एक्स वाले को एक साथ करते हैं और इन दोनों को एक साथ करते हैं, तो ये क्या बनेगा देखो, x d y plus y d x, ये तो डी ऑफ एक्स वाई बन गया, प्लस इन दोनों में एक्स स्क्वायर माइनस वाई यदि कॉमन लें तो अंदर क्या बचेगा देखो, यहाँ बचेगा डी वाई, यहाँ बचेगा प्लस का माइनस का two x into d x equal to zero. तो ये बन गया डी ऑफ एक्स वाई। ये क्या बन रहा है देखो, x square minus y as it is, और इसको यदि अपन देखें तो इसको लिख सकते हैं माइनस टाइम्स, है ना, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन हो जाता है टू एक्स डी एक्स और डी वाई का डिफरेंशिएशन हो जाएगा डी वाई, तो इसको लिख सकते हैं minus of, minus of d of x square minus y, ठीक है, लिख सकते हैं इक्वल टू ज़ीरो। तो अपने पास क्या आ गया देखो, इंटीग्रेट कर देंगे यहाँ पे और यहाँ पे इंटीग्रेट करेंगे तो ये तो क्या आ जाएगा, इंटीग्रेशन इसका एक्स वाई आ जाएगा, इसका इंटीग्रेशन प्लस इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वाई का whole square divided by two plus c equal to zero. ठीक है, अपने को यही निकालना है कि ए और बी क्या होगा। टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं थ्रू आउट टू सी, तो बी की वैल्यू टू आ गई और ए की वैल्यू क्या आ गई two, two plus two four is answer. Clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, if the probability of birth days of four different persons will fall in exactly two months is P by Q, then the total number of primes involve in prime factorization of P plus Q. तो इस क्वेश्चन को यदि अपन सोचें तो अपने को क्या दिया हुआ है, चार लोग हैं अपने पास, P one, P two, P three, P four. इन चारों की जो बर्थ डेट है वो एग्जैक्टली टू मंथ्स में आना चाहिए, ठीक है। इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है ये पूछा गया है। तो अपन ने क्या बोला कि जो चारों के चारों लोग हैं उनकी, उनमें से पहले तो total, we are going by classical definitions, total favourable outcomes upon total outcomes, ठीक है। तो फेवरेबल आउटकम्स क्या क्या होंगे, टोटल आउटकम्स तो क्या क्या होंगे भाई, हर एक बंदे के पास क्या है, ट्वेल्व चॉइस है कि कोई भी एक मंथ में अपन बोल सकते हैं कि इसका बर्थडे हो सकता है, इसके पास भी ट्वेल्व मंथ्स है, इसके पास भी ट्वेल्व मंथ्स है, तो अपन बोलेंगे कि टोटल तो हो गया ट्वेल्व की पावर फोर। अब फेवरेबल आउटकम की बात करते हैं। अब फेवरेबल आउटकम में क्या चाहिए अपने को, कोई दो महीने सेलेक्ट करने पड़ेंगे, उनमें सबका जन्म होना चाहिए, सबका बर्थडे तब आना चाहिए। तो अपन ने बोला कि भाई ट्वेल्व मंथ्स में से कोई भी दो मंथ सेलेक्ट कर लो, ट्वेल्व सी टू इन टू। अब इन मंथ में अब सबके पास क्या चॉइस है, दो दो चॉइस ही है, है ना। पी वन के पास भी दो चॉइस, पी टू के पास भी दो चॉइस, पी थ्री के पास भी दो चॉइस, पी फोर के पास भी दो चॉइस है, तो टू की पावर फोर। अब सबने मान लो जो दो मंथ अपन ने सेलेक्ट किए, मान लो जनवरी फरवरी अपन ने सेलेक्ट कर लिए, सब हो सकता है कि सबने सब जैन सेलेक्ट कर लेते, है ना। तो एग्जैक्टली टू चाहिए अपने को, इसमें एग्जैक्टली वन वाला केस भी इंक्लूडेड है, तो वो वाला केस अपन क्या करेंगे, इसमें से सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, है ना। जनवरी सेलेक्ट कर लिया या फेब्रुअरी सेलेक्ट कर लिया सबने, ये जो प्रोबेबिलिटी आ रही है ये अपने पास आती है seventy seven upon one seven two eight, solve हो जाएगा। The shortest distance between this point to the curve this is same as the distance between the points U V and two comma zero. तो ये एक तरीके से क्या है, सर्किल है। कौन सा सर्किल, एक्स प्लस टू का whole square plus y square is equal to four, एक सर्किल है ये। इस सर्किल की किसी पॉइंट से अपने को क्या निकालनी है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या हो जाएगी, इसके सेंटर से इसकी डिस्टेंस माइनस आर, यही शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगी। कोई भी पॉइंट की यदि बात करें तो सर्किल के रेस्पेक्ट में कोई पॉइंट हो उसकी इसके सर्किल से शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगी, this minus ये आर, ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हो जाएगी, ठीक है, उसका मोड। तो अपन बोलेंगे कि C P minus R will be shortest distance. अब सी पी उस यू की, यू वी की इसके सेंटर से डिस्टेंस, you we के सेंटर से डिस्टेंस क्या है, you minus two का whole square minus plus V minus zero का स्क्वायर का अंडर रूट।
ठीक है, माइनस आर, आर क्या है यहाँ पे टू, इसका mod is equal to what, U V की टू कॉमा जीरो से डिस्टेंस, you minus two का whole square plus V square का अंडर रूट। ठीक है, ये अपने को बोल रहा है, सही है बात। ये रिलेशन अपने पास बन गया। अब देखो दोनों तरफ परफेक्ट, दोनों तरफ स्क्वायर कर दो, स्क्वायरिंग करने के बाद ये आएगा, जो अंडर रूट वाला पार्ट है उसको एक तरफ ले गए अपन, फिर से स्क्वायर किया, ठीक है, अंडर रूट वाले पार्ट को एक तरफ करके फिर से स्क्वायर किया, तो जो अपने पास एक्सप्रेशन बन रहा है वो ये वाला एक्सप्रेशन बन जाता है। तो यहाँ से जो अपने को दिया हुआ है क्यू की वैल्यू, वो क्यू की वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, इसका दोनों तरफ स्क्वायर करके फिर अंडर रूट वाले पार्ट को एक तरफ लेके उसका फिर से स्क्वायर कर दो, अपना आंसर अपने को मिल जाएगा। ठीक है, तो फंडा क्लियर है I think. Question number four, if z axis is vertical and the line of greatest slope passing through the point one comma one comma one in the plane this is given by. ये अच्छा क्वेश्चन है। क्या बोल रहे हैं अपन यहाँ पे देखो, एक प्लेन है, ठीक है, प्लेन की इक्वेशन क्या है, two x plus three y plus four z is equal to nine. ये क्या अपने पास इक्वेशन ऑफ प्लेन। ध्यान दो यहाँ पे वन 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 इसको सेटिस्फाई करता है। तो अपन ने बोला कि वन वन से पास करती हुई एक ऐसी लाइन लिखनी है जो कि मैक्सिमम स्लोप की हो, और यहाँ पे वर्टिकल किसको बोल रहा है, जेड एक्सिस को। वर्टिकल किसको बोल रहा है, जेड एक्सिस को। तो जेड एक्सिस यहाँ पे जो भी है, मान लो जेड एक्सिस की डायरेक्शन ये हो गई। तो अब मैं बोलूँगा कि जो ग्रेटेस्ट स्लोप होगी वो किसके अलोंग होगी, तो ग्रेटेस्ट स्लोप का मतलब जेड एक्सिस के साथ एंगल क्या होना चाहिए उस लाइन का, मिनिमम। ठीक है, तो जेड एक्सिस के साथ उसका लाइन, उस लाइन का जेड एक्सिस के साथ एंगल मिनिमम कब होगा, जब वो लाइन क्या होगी, किसी लाइन और प्लेन का एंगल जो होता है वो मिनिमम कब होगा, अपन बोलेंगे कि वो लाइन जो है ये, ये मान लो नॉर्मल वेक्टर है इस प्लेन का, है ना, टू थ्री फोर, और ये है मान लो जेड एक्सिस मतलब जीरो जीरो वन, ठीक है, इन दोनों के प्लेन में हो जाए वो वेक्टर, वो लाइन इन दोनों के प्लेन में आ जाए, तब अपन बोलेंगे कि ये क्या है, मैक्सिमम स्लोप की, तब ये जेड एक्सिस के साथ मिनिमम एंगल होगा। ठीक है, तो इसकी क्या होगी, मैक्सिमम स्लोप, है ना, क्योंकि वर्टिकल दिया हुआ है जेड एक्सिस, जेड एक्सिस से जितना कम एंगल होगा उतनी ही क्या है, स्लोप ज़्यादा है। ठीक है, फंडा क्लियर है बिल्कुल। अब ये इसकी इक्वेशन कैसे निकालेंगे, तो अपन ने बोला कि इक्वेशन निकालना इसकी बहुत ही आसान है। इक्वेशन निकालना अपन बोलेंगे कि ये इसके प्लेन में होनी चाहिए, ठीक है, इसके प्लेन में होनी चाहिए। तो तो अपन ऐसे बोल सकते हैं कि एक प्लेन बना लो जो, जो जिसका नॉर्मल वेक्टर क्या हो, जिसका नॉर्मल वेक्टर हो इन दोनों के नॉर्मल, ठीक है, इन दोनों के नॉर्मल, और किससे पास करता हो, वन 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 से पास करता हो। उस प्लेन का और इस प्लेन का क्या निकाल लेंगे, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। तो वो जो लाइन मिलेगी वही लाइन अपनी क्या होगी, स्लोप ऑफ that, ठीक है। तो <clears throat> अपन ये बोल सकते हैं यहाँ पे कि इस प्लेन का और इस प्लेन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन अपन कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो अपने को ये लाइन मिलने वाली है। तो कोई दो प्लेन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन अपन कैसे निकालते हैं, दोनों प्लेन के नॉर्मल के नॉर्मल होगा लाइन का स्लोप। तो अपन बोलेंगे कि ये वाला जो प्लेन मैं बना रहा हूँ, जो न्यू प्लेन अपन बोल, बोल रहे हैं, ये जिसके अंदर क्या क्या है, जिसके अंदर नॉर्मल वेक्टर है और उसके अंदर क्या, क्या कौन सा वेक्टर है, जेड एक्सिस वाला वेक्टर भी है, नॉर्मल वेक्टर भी है, नॉर्मल वेक्टर भी है उस प्लेन में, और ये जेड एक्सिस वाला वेक्टर भी है। उनसे ये एक लाइन बन रही है जो कि वन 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 से पास करती है, ठीक है। तो बहुत ही ईजी है। क्या बोलेंगे अपन, लाइन की पहले तो अपन इन, इस प्लेन की इक्वेशन निकालते हैं। इस प्लेन की इक्वेशन क्या होगी, इसका नॉर्मल वेक्टर क्या होगा इस वाले प्लेन का जिसके अंदर है एन और जीरो जीरो वन, तो हो जाएगा क्या, इसका नॉर्मल वेक्टर मैं एन वन मान लेता हूँ, एन वन हो जाएगा N cross this zero zero one, ठीक है। एन क्रॉस जीरो जीरो वन निकालेंगे तो अपने को मिल जाएगा थ्री माइनस टू जीरो, है ना, that will be three minus two zero, ठीक है। अब ये अपने पास क्या आया, एन वन, ऐसे ही एन टू क्या है अपने पास, एन टू है ये टू थ्री फोर, ठीक है, एन टू अपने पास क्या है टू थ्री फोर। तो अब N one cross N two यदि अपन ने किया N one cross N two, तो अपने को क्या मिलने वाला है, I J K N one three minus two zero, N two क्या है टू थ्री फोर, दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट करने पे क्या मिलेगा, आई के साथ आएगा माइनस एट प्लस जे के संग आएगा, जे के साथ क्या आने वाला, जीरो माइनस ट्वेल्व, ठीक है, प्लस के के साथ क्या आएगा, नाइन प्लस फोर थर्टीन। तो ये एक वो वेक्टर आया किसके अलोंग, उस लाइन के अलोंग, है ना, उस लाइन के अलोंग एक वेक्टर आ गया। तो यदि एट है तो, तो ये एट दिया हुआ है अपने को, तो अल्फा क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, माइनस थर्टीन गामा। क्लियर है पॉइंट? तो ग्रेटेस्ट स्लोप का कंसेप्ट पता समझ में आ रहा है। ग्रेटेस्ट स्लोप का मतलब क्या हुआ, वर्टिकल के साथ उसका एंगल क्या होना चाहिए, उस लाइन का मिनिमम होना चाहिए। अब ये वर्टिकल के साथ एंगल मिनिमम कैसे करते हैं अपन, इसका नॉर्मल लेते हैं, उस नॉर्मल को इस लाइन के साथ अपन ने बनाएंगे तो जो एक प्लेन बनेगा वो इसको इस जिस पे इंटरसेक्ट कर रहा है उसी की अपन को क्या चाहिए, स्लोप। क्लियर है पॉइंट? नेक्स्ट देखो question number five, point P zero zero three lies on the plane containing the parallel lines this, ठीक है, एंड this, ये दोनों पैरेलल लाइन से अपने को दिया हुआ है। तो ये बोल रहा है कि एक पॉइंट है zero zero three that lies on the plane containing the parallel lines this and this, and point P is equidistance from these two parallel lines. तो ये दो पैरेलल लाइन है अपने पास, उनके बीच में है point zero zero three. If X Y Z is the foot of perpendicular drawn from point P to the line this, X Y Z क्या है अपने पास, फुट ऑफ परपेंडिकुलर है पी से आर पे, then find X plus Y plus Z. Straight forward problem है, इस पे कोई पॉइंट मानते हैं अपन, जनरल पॉइंट, जनरल पॉइंट क्या होगा, two plus lambda comma two plus lambda comma two plus lambda, ये जनरल पॉइंट इस वाले प्लेन पे, ठीक है। ये जीरो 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 थ्री दिया हुआ है अपने को, तो अपन पहले क्यू निकाल सकते हैं ना, क्यू कैसे निकालेंगे, पी क्यू का डॉट प्रोडक्ट कर दें-, कर देंगे किसके साथ, पी क्यू वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट कर देंगे आई जे के के साथ। ये डॉट प्रोडक्ट जीरो होना चाहिए क्योंकि पी क्यू वेक्टर और ये वेक्टर आपस में क्या है, परपेंडिकुलर। यहाँ से लेमडा की वैल्यू मिल जाएगी, मतलब पॉइंट क्यू आ जाएगा। यहाँ से अपन देखेंगे कि पॉइंट क्यू क्या आ रहा है, वन वन वन, ये खुद ही पॉइंट क्यू आ गया। एक बार ये पॉइंट आ गया, पी मिड पॉइंट पता है तो ये पॉइंट निकाल सकते हैं अपन। अपन बोलेंगे कि Q plus R divided by two is equal to P. तो अपने को आर निकालना है तो आर इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, टू पी माइनस क्यू। तो एक्स कोऑर्डिनेट निकालेंगे तो two P X minus Q X हो जाएगा।
तो पहले एक्स कोऑर्डिनेट निकाल लेते हैं, आर एक्स, आर का एक्स कोऑर्डिनेट, आर का एक्स कोऑर्डिनेट कैसे निकालेंगे, देखो टू पी एक्स, पी अपने पास क्या है देखो जीरो माइनस क्यू, क्यू है वन, तो आंसर क्या आ जाएगा माइनस वन। सिमिलरली आर का एक्स कोऑर्डिनेट आया, वाई कोऑर्डिनेट, जेड कोऑर्डिनेट सब आ जाएगा, तो पॉइंट क्या आ जाएगा minus one minus one five. Next देखो कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की power eleven in the expansion of this. अब इसका यदि एक्सपेंशन करेंगे तो बहुत ही सिंपल सा एक्सपेंशन आ जाएगा। देखो इसका एक्सपेंशन आ जाएगा one plus x into one minus x plus x square का पावर ट्वेंटी टू, और ये क्या बन रहा है बच्चों वन प्लस एक्स क्यूब की पावर ट्वेंटी टू। अपने को चाहिए कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर इलेवन। अब एक्स की पावर इलेवन का कोएफिशिएंट यहाँ से बन सकता है क्या, क्योंकि यहाँ पे जो भी पावर होगी वो थ्री की मल्टीपल होगी और इलेवन थ्री का मल्टीपल नहीं है, ठीक है, तो जीरो आंसर आ गया। Question number six. Question number seven, an urn contain two red balls and eight white balls. Balls are drawn one by one and each time one ball is drawn, it is replaced by white ball. मतलब जो भी बॉल आई उससे अपने को फर्क नहीं पड़ता, अपन व्हाइट बॉल वापस रख रहे हैं अर्न में, ठीक है। If the probability of drawing out all red balls in fourth draw, है ना, चौथे ड्रॉ में सारी रेड बॉल निकलनी चाहिए, मतलब फोर्थ ड्रॉ क्या होना चाहिए, रेड बॉल का ही होना चाहिए, ठीक है। नहीं तो क्या होगा, थर्ड ड्रॉ में ही सारी रेड बॉल निकल जाएगी। मान लो फर्स्ट सेकंड थर्ड में दोनों रेड बॉल निकल रही, निकल गई, तो फोर्थ ड्रॉ में सारी रेड बॉल नहीं निकल रही। ये बोल रहा है कि if probability of drawing out all red balls in fourth draw, fourth draw में सारी रेड बॉल निकलनी चाहिए, इस बात की प्रोबेबिलिटी यदि ये है तो अपने को निकालना है के की वैल्यू। तो देखो यहाँ पे तीन केस बनते हैं, वाइट वाइट रेड रेड, है ना, ये वाला फर्स्ट केस। सेकंड केस क्या, white red white red red white white red, मतलब लास्ट पे तो अपने को रेड ही निकालना है, फोर्थ ड्रॉ पे क्या निकालना है, रेड निकालना है, ठीक है, क्योंकि फोर्थ ड्रॉ पे सारी रेड बॉल निकलनी चाहिए फोर्थ ड्रॉ पर, है ना, drawing out all red balls in fourth draw. तो, तो इसके बाद क्वेश्चन आसान है अपने पास। फर्स्ट पे वाइट बॉल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, अपने पास वाइट बॉल कितनी है, एट, एट बाई टेन। फिर सेकंड पे वाइट बॉल आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, अपन बोलेंगे कि जैसे वाइट बॉल गई फिर से एक वाइट बॉल ऐड हो गई, इसका मतलब फिर से प्रोबेबिलिटी क्या होगी, एट बाई टेन। अब नेक्स्ट में रेड बॉल होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, रेड बॉल, रेड बॉल कितनी है अपने पास, टू ही है, that is two by ten. फिर से रेड बॉल होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, एक रेड बॉल चली गई है, अब रेड बॉल कितनी बची वन, वाइट बॉल कितनी हो गई नाइन।
वन बाई टेन। तो ये वाला अपन ने एक्सप्लेन किया है। सिमिलरली ये हो जाएगा और सिमिलरली ये हो जाएगा, तीनों को ऐड करेंगे अपना आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देखो, देखो कैलकुलेशन वाइज थोड़ा सा डिफिकल्ट है ये। Area bounded by the curve y equal to E x square and the line x is equal to one, x is equal to two is given to be a alpha square units. ठीक है, if the area bounded by the curve y equal to under root L N x, अब देखो under root L N x को ध्यान से देखें अपन, तो बेसिकली क्या लिखा हुआ है, इसको x in terms of y लिख लिया इन्होंने, है ना। x in terms of y लिखेंगे तो यही यही बात आएगी ना। एक तरीके से क्या किया, x और y को इंटरचेंज कर लिया अपन, ऐसे बोल सकते हैं। x in terms of y लिखो तो x is equal to क्या आ जाएगा, पहले तो x square is equal to L N y, फिर x is equal to root of L N y, plus minus root L N y होगा, नो डाउट। तो एक तरीके से क्या हुआ, यहाँ पे x और y को इंटरचेंज किया गया है, ठीक है। अब इसमें x और y को इंटरचेंज कर दो तो ये मिल जाएगा ना अपने को। तो एक तरीके से जो भी तुम्हारा इक्वेशन ये y equal to E x square है, y equal to under root L N x है, वो उसका y equal to x के अबाउट मिरर इमेज है, नो डाउट, ठीक है। अब अपन आते हैं ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। इंटीग्रेशन कर रहा है वन टू टू, पहले मैं ग्राफिकली समझा रहा हूँ। E to the power x square जो भी होगा, x is equal to zero पे वन है, उसके बाद में मान लो ये ऊपर ही होगा, वन पे और ऊपर होगा, ऐसा कुछ इसका ग्राफ होगा। ये y equal to x line है, ठीक है। इसका area from one to two, तो कौन से एरिया की बात कर रहे हैं अपन, देखो इस एरिया की बात कर रहे हैं, ठीक है। फिर ये बोल रहा है कि y equal to under root L N x, under root L N x को अपन यदि ध्यान से देखें तो वो क्या बनने वाला है, देखो वो इसकी ऐसे मिरर इमेज बनने वाली है इसके अबाउट, ठीक है। उसका ए, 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 यदि अपन उसका एरिया की बात करें तो उसका एरिया है x is equal to e से x is equal to e की पावर फोर से। एक ध्यान से देखो x is equal to one से टू में ये क्या बन रहा है, ई बन रहा है, और ये क्या बन रहा है, ये क्या बन रहा है, ई की पावर फोर बन रहा है बोलो। तो अपने को इंटीग्रेट करना है ई से ई की पावर फोर में किसको, इसके इमेज को। तो अपन ने बोला कि ये एरिया मैं निकालूं या फिर ये एरिया निकालूं, दोनों एरिया का मतलब क्या है, एक ही है, दोनों सेम ही है ना। एक तरीके से y इक्वल टू एक्स को रिप्लेस किया तो मैंने बोला कि भाई एरिया की टर्म्स में क्या करो, y axis के साथ एरिया निकाल लो पहले वाले का ही, बात तो उतनी सी है। तो अपने को बेसिकली कौन सा एरिया निकालना बच्चों, ये वाला एरिया एंड this one, इन दोनों एरिया का क्या करना है अपने को, समेशन। दूसरी बात, दूसरी बात एक और, अपन ने एक और प्रॉपर्टी पढ़ी है, a to b f of x d x plus f of a to f of b f inverse x d x is equal to क्या होता है, b into f of b minus a into f of a. ये प्रॉपर्टी अपन ने पढ़ी होगी, उसका भी अपन यूज कर सकते हैं, बट फील वाइज जो अपन ने ये फील किया है ना वही हो रही है। बस सिंपल सा है, इसका एरिया कैसे निकालेंगे, डायरेक्ट इस प्रॉपर्टी का भी यूज़ करने की कोशिश करते हैं। देखो वन टू टू अपन को किसको करना है, ई की power x square d x plus f of a क्या होगा, e to the power one, f of two क्या होगा, e to the power four. Integrate किसको करना है, under root of L N x, यही है इसका इनवर्स इंटू डी एक्स। तो ये किसके बराबर आएगा बच्चों, ये आएगा b into f of b का मतलब हो गया two into f of b, two into e to the power four minus a into f of a का मतलब क्या हो गया यहाँ पे, a into f of a, a यहाँ पे है x is equal to one into e, तो ये आंसर आ जाएगा अपने पास, पी की वैल्यू टू एंड क्यू की वैल्यू क्या आ गई one, p plus q is equal to three. ये वो फॉर्मूला है जो जिसकी अपन बात कर रहे थे। नेक्स्ट देखो question number nine, if the eccentricity of if the eccentricity of the ellipse whose equation is given by this is e then two e is equal to, इसका इसेंट्रिसिटी निकालना है, बहुत ही आसान प्रॉब्लम है। क्या दिया हुआ देखो, एफ वन दिया हुआ है, ये मान लो एफ टू दिया हुआ है फोकस, ये है थ्री कोमा टू, ये है अपने पास एफ टू है minus one comma minus one. तो क्या बोल रहा है, P is a variable point, P is a variable point, x y मान लो उसका कोऑर्डिनेट है, सच that उसकी distance from F one, distance from F two is equal to क्या आ रही है टेन। इसका मतलब two a is equal to क्या है बच्चों, two a is equal to ten.
और two A E is equal to क्या है, इन दोनों के बीच की distance, two A E is equal to क्या हो जाएगा, which is five. तो यहाँ से देखो ई की वैल्यू निकल आएगी, ई की वैल्यू क्या आ जाएगी, one by two. Question number ten, A vector दिया हुआ, बी वेक्टर दिया हुआ है, सी वेक्टर दिया हुआ है, अपने को क्या निकालना है, वॉल्यूम ऑफ द पैरेललोपाइप। तो बहुत ही सिंपल है, देखो वॉल्यूम ऑफ द पैरेललोपाइप क्या होता है, whose coterminous edges are vector this. तो वॉल्यूम ऑफ द पैरेललोपाइप वैसे ही मान लो V one, uh, let से ए वन वेक्टर है, मान लो ए टू वेक्टर है और ए थ्री वेक्टर है, ये तीन वेक्टर है, ये कोटर्मिनस एजेस के साथ मान लो पैरेललोपाइप बना रहा है, तो उस पैरेललोपाइप का वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, S T P of A one, A two, A three, ठीक है, ये होता है। तो अपन एस टी पी इसका करेंगे अब, तो V one is equal to क्या होगा, एस टी पी किसका करना है अपने को, ए प्लस बी का, बी प्लस सी का और सी प्लस ए का एस टी पी, ठीक बात। ऐसे अपन देखो we to निकालो, वॉल्यूम सेकंड का वॉल्यूम निकालना है। वॉल्यूम टू अपन ने कैसे डिफाइन किया, volume of the tetrahedron whose coterminous edges are A cross B, B cross C, C cross A. अब टेट्राहेड्रन का वॉल्यूम होता है बच्चों one by six into S T P of जिनसे वो, जिन कोटर्मिनस एजेस से वो बना हुआ है, या कोटर्मिनस एजेस अपने पास A cross B, B cross C, C cross A है, तो A cross B, B cross C, C cross A. इसका फॉर्मूला अपने को याद होगा, फॉर्मूला होता है बच्चों, याद नहीं है तो इसका फॉर्मूला याद रहना चाहिए अपने को, ए बी सी के एस टी पी का होल स्क्वायर। तो अल्टीमेटली अपने को क्या चाहिए, ए बी सी का एस टी पी। तो देखो यही किया गया है, ए बी सी का एस टी पी आया क्या, थर्टी सिक्स। तो यहाँ पे thirty six into thirty six by six, ये तो हो गया we to. और we one क्या होगा, देखो डिटर्मिनेंट निकालने के बाद we to की वैल्यू आती है two into S T P of A B C. इस टू को निकालने का ये भी तरीका है, वन वन ज़ीरो, फिर ज़ीरो वन वन, फिर A plus B, B plus C, फिर C plus A, C plus A, ठीक है। इसको अपन सोल्व करेंगे into S T P of A B C निकालेंगे तो ये आ जाएगा two into S T P of A B C, रख देंगे, सोल्व हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question number eleven, probability that the product of three numbers randomly selected at, at a time from a set one to twenty is divisible by four, four से डिविजिबल होना चाहिए, then sum of units digits of m and n is, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। Probability that product of three numbers randomly selected at a time from this set is divisible by four. तो अपन ने बोला भाई फोर से डिविजिबल कोई नंबर, तीन नंबर का प्रोडक्ट फोर से डिविजिबल कब होगा? उनमें से कोई एटलीस्ट दो या तो इवन हो जाए <clears throat> या क्या हो सकता है तीनों इवन हो जाए, या क्या हो सकता है इवन और एक जो इवन नंबर है वो फोर से डिविजिबल हो जाए और बाकी कुछ ओड ओड हो जाए। तो ऐसे बहुत सारे केसेस अपने पास बनेंगे। तो पॉजिटिव डायरेक्शन से जाएँ तो थोड़ा क्या हो रहा है अपने पास बहुत सारे केसेस बन रहे हैं। तो अपन सोचते हैं कि नेगेटिव डायरेक्शन जाते हैं, अपन बोलेंगे कि टोटल माइनस फोर से डिविजिबल ना हो। अब फोर से डिविजिबल नहीं होने वाले अपन क्या कर रहे हैं बच्चों, total minus not divisible by four. ये कंसेप्ट यदि लगाते हैं तो टोटल नंबर कितने होंगे, हर एक के पास क्या probability that three number, three number select करने एक आउट ऑफ ट्वेंटी, तो कोई भी तीन नंबर सेलेक्ट कर सकते थे तो अपन, तो उसका टोटल का केस क्या आ जाएगा, टोटल तो अपने पास आ जाएंगे ट्वेंटी सी थ्री। अब उसमें से अपने काम के कौन से हैं, काम के हो जाएंगे twenty C three minus minus not divisible by four, not divisible by four कौन कौन सा होगा, तीनों ओड हो जाए, तीनों के तीनों क्या हो जाए ओड। तो यहाँ पे वन से ट्वेंटी में ओड नंबर कितने हैं, ओड नंबर है टेन, इवन नंबर भी कितने हैं बच्चों, इवन नंबर भी क्या है टेन। तो अपन बोलेंगे कि उन टेन में से कोई भी तीन सेलेक्ट कर ले से कर रहे थे अपन टेन सी थ्री, तीनों के तीनों ओड हो जाता। या फिर क्या होता है दो ओड और जो तीसरा है वो फोर का मल्टीपल नहीं होना चाहिए, ठीक है, फोर का मल्टीपल नहीं होना चाहिए। उसका मतलब क्या हुआ, देखो जो दो नंबर है वो तो पहली बात ओड होने चाहिए, तो प्लस टेन सी टू दोनों नंबर ओड, और तीसरा जो है वो फोर का मल्टीपल नहीं होना चाहिए। तो फोर का मल्टीपल क्या हो गया, ये जो इवन नंबर अपन लिखे हैं टेन इवन नंबर, उनमें से फाइव नंबर ऐसे हैं जो फोर के मल्टीपल है और फाइव नंबर ऐसे हैं जो फोर के मल्टीपल नहीं है, तो फोर का मल्टीपल नहीं होना चाहिए, उसमें से सेलेक्ट कर लिया। ये सारे नंबर आ गए जो नॉट डिविजिबल बाई फोर है। आंसर निकालेंगे, सॉल्व हो जाएगा seven nine five divided by one one four zero, fifty three upon seventy six. Next देखो question number twelve, if the number of ways in which four different toys and six alike pens can be distributed among four students such that each student gets at least one toy and at least one pen is n, then the value of n by hundred. ठीक है, अपने पास फोर डिफरेंट टॉयज है, कितने लोगों में बांटना है? एटलीस्ट वन टॉय सबके पास जाना चाहिए। कितने लोगों में बांटना है अपने को? चार स्टूडेंट्स में बांटना है। भाई चार ही लोग हैं, चार ही स्टूडेंट में बांटना है, तो क्या तरीका हो गया? Four factorial. मान लो यहाँ पे चार, चार डिफरेंट टॉयज होते हैं और तीन स्टूडेंट होते हैं, तो फिर अपन क्या बनाते हैं? टू वन वन का ग्रुपिंग करते हैं और उनको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, ठीक है। बट यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। ये तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फोर टॉयज की बात हुई। अब distribution of alike pens, six alike pens है, तो सिक्स अलाइक पेन्स में अपन ऐसे बोल सकते हैं कि भाई सिक्स आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स हैं, चार लोगों में बांटना है, उसका तरीका क्या होगा? Six plus four minus one C four minus one, six plus four minus one, अपने पास क्या है? सिक्स अलाइक पेन्स है, राइट। सिक्स अलाइक पेन्स है, अलाइक पेन्स है और फोर स्टूडेंट्स में बांटना है, फोर स्टूडेंट्स में बांटना है, ठीक है। अच्छा, each student get at least one pen, ये भी कंडीशन है, है ना, कम से कम एक पेन तो सबके पास जाना ही चाहिए। तो अपन ने बोला, अपन ने बोला कि भाई अलाइक है ऑब्जेक्ट्स, तो चार स्टूडेंट को पहले एक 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 दे दो, कोई भी एक दे दो, ये दे दिया, बाकी बचे दो। जो दो पेन बचे हैं वो अब किसी को भी दे सकते हो तुम, है ना, क्योंकि ये आइडेंटिकल है तो किसी को भी कोई भी पेन पकड़ा दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो वो जो बाकी दो बचे, टू प्लस, ये आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स का डिस्ट्रीब्यूशन अपन ऐसे ही करते हैं, अपन two plus four minus one C four minus one, ये फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूले से की हेल्प से अपने पास क्या आ जाएगा? Five C three. अब अपन बोलेंगे कि टोटल अपने को क्या करना था, ये काम भी करना था और ये काम भी करना था, तो answer will be four factorial into five C three, that is two forty. Next question देखो, the equation of the common tangents to the curve this and this. Common tangents निकालनी है तो क्या करेंगे अपन, इसका लिख लेंगे y equal to m x plus a by m, और इसका लिख लेंगे y equal to m x plus minus under root of one plus m square, a square into one plus m square, a under root one plus m square, है ना, ये फॉर्मूला है। दोनों को आपस में क्या कर देंगे, कंपेयर कर देंगे। ए बाई एम यहाँ पे कितना है, a by m is twelve by m, compare कर लेंगे किसके साथ, a under root one plus m square. तो ए यहाँ पे क्या है, under root of seventy two under root one plus m square, square कर दो दोनों तरफ, यह आ जाएगा ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व, यह आ जाएगा seventy two into one plus m square into m square.
तो ये देखो क्या आ रहा है, एम की power four plus m square minus two equal to zero, मतलब m square plus two into m square minus one equal to zero. तो एम की वैल्यू बच्चों क्या आ रही है यहाँ पे, एम की वैल्यू आ रही है प्लस माइनस वन, तो उसके कोरस्पॉन्डिंग आंसर आ जाएंगे अपने पास, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, four point Z one Z two Z three Z four are the are in the complex plane such that mod of z1 is less than 1, mod of z2 is equal to 1, mod of z3 is equal is less than equal to 1। और z3 अपने को इस फॉर्म में दिया हुआ है, मोड ऑफ z4 के बारे में अपने को बताना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को यदि देखें अपन, four points Z one Z two Z three Z four are in complex plane, ठीक है। मोड ऑफ जेड वन के बारे में दिया हुआ है, मोड ऑफ जेड टू अपने को दिया हुआ है, गिवन है। तो अपन ने बोला है कि यहाँ पे दोनों तरफ मोड लगा लेते हैं, यहाँ पे दोनों तरफ मोड लगाया तो मोड ऑफ जेड थ्री अपने को क्या दिया हुआ है, less than equal to one, mod of Z two क्या दिया हुआ है, वन, तो मोड ऑफ जेड टू की वैल्यू रख दी। तो यहाँ पे एक रिलेशन अपने पास आया कि mod of Z one minus Z four का मोड है लेस देन और equal to Z one bar Z four minus one का मोड, ठीक है। अब दोनों तरफ स्क्वायर करके, दोनों तरफ क्या कर दो, स्क्वायर कर दो, तो ये हो जाएगा Z one minus Z four into Z one bar minus Z four bar, ये हो जाएगा अपने पास into Z one Z four bar minus one. Multiply करेंगे, सॉल्व करेंगे तो इन the end अपने को पास देखो ये बन रहा है mod of Z one square minus one into one minus Z four का मोड का square is less than equal to zero. अब मोड ऑफ जेड वन के बारे में अपने को कुछ बोला हुआ है क्या, बोलो। मोड ऑफ जेड वन है less than one, less than one है, इसका मतलब ये क्या हो गया, नेगेटिव, इसका मतलब इसको क्या होना पड़ेगा, पॉजिटिव। तो वन माइनस जेड फोर का मोड का square is positive, Z four का स्क्वायर क्या आ जाएगा अपने पास, less than zero, less than one. तो यहाँ से मोड ऑफ जेड फोर क्या आ जाएगा, माइनस वन से वन के बीच में। तो माइनस वन से वन के बीच में कौन कौन सा आंसर है अपने पास, ठीक है, टू एंड थ्री। क्लियर है पॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन, देखो let A be this point, B be this point, C be this point, four points, then shortest distance between A B and C D. तो अपने को शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का फॉर्मूला जानते हैं अपन। फॉर्मूला क्या है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का, बहुत ही आसान सा फॉर्मूला है। अपन बोलेंगे कि ए बी लाइन की इक्वेशन मान लो है A one plus lambda times A B vector, ठीक है।
ये मान लो L A B L equation of A B. ऐसे ही एल सी डी क्या होगा, एल सी डी मान लो C plus lambda times C D, ये है, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है A two minus A one dot B one cross B two. तो यहाँ पे A minus C dot A B cross C D upon mod of A B cross C D, ये डायरेक्ट फॉर्मूला लगाएंगे, अपना आंसर मिल जाएगा अपने को। <coughs> तो बेसिक कोई भी दो स्क्यू लाइंस के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालने का यही तरीका होता है, उसी तरीका को अपन यूज़ कर लेंगे और अपना आंसर अपने पास मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, for these two curves which of the following is true. तो अपने पास यदि इन दोनों कर्व को ध्यान से देखें तो इन दोनों कर्व में क्या हुआ है, इस वाले कर्व में y को यदि x से रिप्लेस कर दोगे तो सेकंड कर्व मिल जाएगा। बोलो सही बात, इस वाले कर्व को यदि y को x से रिप्लेस कर दोगे तो ये सेकंड वाला कर्व मिल जाएगा। इसका मतलब ये क्या हुआ कि ये y equal to x के अबाउट सिमेट्रिक है, ये दोनों कर्व आपस में y equal to x के अबाउट सिमेट्रिक है। तो अपन यदि y equal to x square minus x plus one का ग्राफ बनाना चाहें तो ग्राफ बनाने की कोशिश करते हैं। x is equal to zero पे वन और इसका मिनिमम वैल्यू कहाँ पे होगा, वन बाई टू पे। तो इसको मैंने कर लिया x minus one by two का whole square plus one minus one by four, ठीक है, थ्री बाई फोर। तो इसका मिनिमम वैल्यू क्या आ गया यहाँ पे, वन बाई टू पॉइंट पे थ्री बाई फोर। इसका मिरर इमेज कर लेंगे किसके about, y equal to x के अबाउट। तो जो मिरर इमेज वाला आएगा वो कैसा आएगा, ऐसे आ जाएगा मान लो, है ना। अब अपने को पता नहीं है, अभी ये चीज़ नहीं पता कि ये इसको कट कर रहा है कि टच कर रहा है। हो सकता था ये इसको कट कर रहे हैं, हो सकता था इसको ये टच करे, अभी तक ये अपने को इन्फॉर्मेशन नहीं पता है, ठीक है। अभी अपन ये जनरल लेके चल रहे हैं, हो सकता था ये इसको यहाँ पे टच ही करता है ऐसे, है ना, क्वाइट पॉसिबल है, वो अपन चेक करेंगे समझ में आ जाएगा अपने को। तो अब इस चीज़ को अपन कैसे वेरीफाई कैसे करें, ठीक है। तो मैंने क्या बोला कि यहाँ पे पहले इसका डिफरेंशिएशन लिखते हैं, या y इक्वल टू एक्स के साथ इसका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालते हैं अपन, ठीक है। इन दोनों कर्व का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालो, चाहे y इक्वल टू एक्स के साथ किसी एक कर्व का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालो, दोनों का मतलब क्या है, एक है, क्योंकि y इक्वल टू एक्स पे ही ये दोनों कर्व मिलेंगे। तो मैंने बोला कि इसका x square minus x plus one का y इक्वल टू एक्स के साथ मिरर इमेज निकाला इसका सॉल्व किया इसको, तो ये आ रहा है x square minus two x plus one is equal to zero. इसका मतलब एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर इक्वल टू जीरो। यहीं से समझ में आ रहा है कि x is equal to one इसका रिपीटेड रूट है। रिपीटेड रूट है इसका मतलब वो वहाँ पे टेंजेंट होगा, कट नहीं करेगा, है ना। Y equal to x line है, इसका रिपीटेड रूट है। इसका मतलब जो अपन ने स्टोरी बनाई है उसमें कुछ गलती है, है ना। उसमें क्या गलती है वो अपन देखते हैं अभी। तो ये एक बार सोल्व करने से ही समझ में आएगा अपने को इसमें क्या गलती है। इसमें ऐसा कुछ हो रहा है और इसका जो मिरर इमेज है वो ऐसा कुछ आएगा। किस पॉइंट पे x is equal to one पे ये एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, टच कर रहे हैं वन कॉमा वन पे। तो देख लो y equal to x is the only common chain their common tangent, सही बात है। Y plus x is equal to two is the common normal. अब यहाँ पे नॉर्मल निकाल लेंगे अपन आराम से। Both the curves touch each other, सही बात है। Both the curve never touch each other, ये गलत है। टू अपन सॉल्व कर लेंगे कॉमन नॉर्मल वन कॉमा वन पे किसी एक को ले लेते हुए। फिर नेक्स्ट देखो अपने पास क्या है, d y by d x minus y is equal to f x where f x is continuous function of x with y of zero is equal to minus one. F of x दिया हुआ है अपने को एक्स प्लस ई की power x, x when x is between zero to one, x is greater than one, then choose the correct option. Correct option अपने को चूज करना है। तो देखो अपने पास क्या दिया हुआ है अपने को, d y by d x minus y is equal to f of x, ठीक है। ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है। बोलो तो अपन ने बोला कि ई की पावर, इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा, ई की पावर माइनस एक्स, तो इसको लिख सकते हैं डी ऑफ ई की power minus x into y और ई की power minus x into f of x से अपन ने क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया दोनों तरफ। अब ये अपने को इंटीग्रेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो फर्स्ट इंटरवल के लिए मैं इंटीग्रेट कर दूंगा कहाँ से कहाँ तक, जीरो टू एक्स, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दूंगा कहाँ से कहाँ तक बच्चों, जीरो टू एक्स। तो जीरो टू एक्स मैंने इंटीग्रेट किया, जब सॉल्व करेंगे अपन तो अपने पास क्या आएगा, देखो ये फंक्शन क्या आ जाएगा, y is equal to आ जाएगा बच्चों minus x minus one plus e की पावर एक्स। इसको सोल्व करने पे ये मिल जाएगा अपने को, है ना। ये कंप्लीट फंक्शन मिल रहा है। X is equal to one पे इसकी वैल्यू क्या मिल रही है अपने को, x is equal to one पे, x is equal to one पे ये क्या मिल रहा है, वन रखने पे देखो minus two plus one minus one. X is equal to one रखने पे y की वैल्यू क्या मिल रही है, x is equal to one रखने पे y की वैल्यू मिल रही है, इंटीग्रेट अपने को करना था जीरो टू वन तक ही इंटीग्रेट करना है, ठीक है, जीरो टू वन तक ही इंटीग्रेट करना है। वाई ऑफ जीरो अपने को माइनस वन दिया हुआ है, तो जीरो रखने पे माइनस वन आना चाहिए, सॉरी है ना, जीरो रखने पे माइनस वन आना चाहिए। जीरो रख दिया, जीरो रख दिया, तो जीरो रखने पे यहाँ पे क्या आ रहा है, y of zero equal to minus one. और ये कंटिन्यूस फंक्शन दिया हुआ है वाई ऑफ एक्स अपने को, है ना, वाई ऑफ एक्स क्या दिया हुआ है, कंटिन्यूस फंक्शन। तो यहाँ पे अपन यदि x की जगह जीरो रखें तो y की वैल्यू माइनस वन आनी चाहिए। x की जगह जीरो रखा तो y की वैल्यू अपने पास माइनस वन आनी चाहिए। तो यहाँ पे देखो कुछ सोल्व करने में कुछ प्रॉब्लम हो रही होगी। अपन ने सोल्व यदि किया, इंटीग्रेट कर देंगे इसका, तो इंटीग्रेशन हो जाएगा e की power minus x into y minus zero to one integrate करना है, तो जीरो रखने पे ये क्या आ जाएगा, देखो जीरो रखने में माइनस वन मतलब plus one, zero to x into इसको इंटीग्रेट किया तो क्या आ जाएगा, अब एफ ऑफ एक्स है तो एफ ऑफ एक्स यहाँ पे है एक्स प्लस ई की पावर एक्स, अपन पहले इंटीग्रेट कर रहे हैं when x is between zero to one, एक तरीके से एंटी डेरिवेटिव फंक्शन निकालने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो जीरो टू एक्स ये एफ ऑफ एक्स की जगह मैंने रख दिया, मान लो एक्स प्लस ई की पावर एक्स मान लो रख दिया, into zero to x d x लिख दो, ये क्या आएगा देखो ई की पावर एक्स इंटू ई की पावर माइनस एक्स प्लस वन का integration from zero to x integrate कर देंगे तो ये आ जाएगा एक्स माइनस ऑफ ई की power minus x minus e की power minus x integration plus x from zero to x integrate कर देंगे तो ये आ जाएगा अपने पास बच्चों minus of this one minus e की power minus x plus x, zero रखने पे देखो आ रहा है ये जीरो आ रहा है, ये जीरो आ रहा है, ये जीरो रखने पे माइनस वन मतलब हो गया प्लस वन। तो देखो ये वन से वन गया, ई की पावर माइनस एक्स से जैसे डिवाइड किया तो फंक्शन क्या आ रहा है minus x minus one plus x into e की power x, this is our function. तो फंक्शन क्या आया अपने पास, ठीक है। अब इसमें एक्स को एक साथ कर देंगे तो ये हो जाएगा ई की power x minus one minus one, सही है। तो ये आया अपने पास फंक्शन एंटी डेरिवेटिव आया किसका, इस फंक्शन का anti derivative when x is between zero to one. अब यदि एक्स मेरा क्या है यहाँ पे, if x is between, next upon case ले लेते हैं when x is between one to x greater than one, ठीक है, when x is greater than one. अब फंक्शन मेरे को कंटिन्यूस दिया हुआ है, फंक्शन मेरे को कंटिन्यूस दिया हुआ है, तो अपन बोलेंगे कि इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक कर देता हूँ मैं, वन टू एक्स, और जो वाई ऑफ वन मेरे को निकालना है तो वाई ऑफ वन मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ। वाई ऑफ वन क्या होगा, minus two, y of one ही चाहिए अपने को, तो वाई ऑफ वन अपने पास यहाँ पे आ जाएगा आराम से माइनस टू प्लस ई, ठीक है, इसका अपन वहाँ पे यूज़ कर लेंगे। तो वन टू एक्स इंटीग्रेट कर देंगे किसका, ई की power minus x into y का, या किसी एक पॉइंट पर अपन कंटिन्यूटी लास्ट में चेक कर लेंगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे। इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, देखो ये वन टू एक्स लिमिट तो इसकी चली गई, इज इक्वल टू ई की पावर माइनस एक्स। अब एफ ऑफ एक्स फंक्शन क्या है यहाँ पे, एक्स है फंक्शन, इसका इंटीग्रेट कर दो from one to x, integrate कर देंगे, आंसर आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। जो y का वैल्यू आएगा y ऑफ एक्स यहाँ से आ जाएगा अपने पास minus x minus one plus e की पावर एक्स। ये दो अलग अलग फंक्शन आ गए। अब इनका जो वाई डैश एक्स करेंगे तो ये दोनों आ जाएगा। अब अपने को पता लग जाएगा कि वाई एक्स क्या है, इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है, सारी सब कुछ स्टोरी अपने को पता लग जाएगी यहाँ से। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर एटीन। क्वेश्चन नंबर एटीन देखो थोड़ा सा है तो बहुत simple, r is equal to zero to hundred अपने को इंटीग्रेट करना, सिग्मा करना है। इसको लिख लेते हैं आर प्लस टू का whole square into r plus one का फैक्टोरियल। इसको अपन ने क्या लिखा देखो, अपन क्या करना चाह रहे हैं, डिफरेंस में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं, क्योंकि इसका इंटीग्रेशन कुछ यूनिक आ रहा है जीरो से हंड्रेड में, तो अपना दिमाग क्या चलना चाहिए कि डिफरेंस में आके कैंसिल होगी चीज़ें, सीक्वेंस बनने वाली है। तो यहाँ पे देखो सीक्वेंस कैसे बनेगी, sigma r is equal to zero to hundred, ये इसको मैं लिख लेता हूँ r plus two into r plus two factorial, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आर प्लस टू एक अंदर ले गए। अब इस आर प्लस टू को मैंने लिख दिया r plus three minus one into r plus two का फैक्टोरियल, सिग्मा सिग्मा। अब ये r plus three into r plus two क्या होगा, आर प्लस थ्री का factorial minus r plus two का फैक्टोरियल। अब देखो ये सिग्मा कैंसिल होता चला जाएगा, आंसर क्या आएगा देखो, आंसर आएगा one zero three factorial minus zero रखने पे क्या आ रहा है two factorial. This will be our answer.
First is correct. तो ये एक अपने पास पेपर था यहाँ पे, तो अपन बोल सकते हैं कि ये मॉडरेट सा पेपर है, JEE XII Advanced के हिसाब से मॉडरेट सा पेपर है। और आई होप चीज़ें समझ में आई होगी। So thank you very much, all the best.